हेलो एवरीवन, welcome मेरे YouTube चैनल पर जिसका नाम है HindiWaleLog। आज का ये वीडियो एक बहुत ही कॉमन टॉपिक पर है, वो ये कि YouTube में कैसे आप पेरेंटल लॉक या बैड वर्ड्स यूज किए गए कंटेंट्स वाले वीडियोस को ब्लॉक कर सकते हैं। इसके लिए तीन तरीके हैं और वो तीनों ही मैं वीडियो में आज दिखाऊंगी कि कैसे आप पेरेंटल लॉक लगा सकते हैं और ये आप browser या YouTube App दोनों से ही कर सकते हैं। शुरू करने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगी कि आप इस वीडियो को जरूर एंड तक देखें और पसंद आए तो प्लीज लाइक करिए और ऐसे ही यूजफुल कंटेंट्स के लिए मेरे चैनल को भी प्लीज सब्सक्राइब करिए। So let's begin.
इसके लिए ईजीएस्ट है कि YouTube ने किड्स के लिए जो वेबसाइट बनाई है आप वो यूज़ कर सकते हैं। उसका यूआरएल है youtubekids.com। ये इस यूआरएल का होम पेज है। यहाँ पर आपको क्लिक करना है गेट स्टार्टेड पर। यहाँ एक सिंपल मैथ का क्वेश्चन पूछा जाएगा। ये सिर्फ इस बात को इंश्योर करने के लिए है कि browser को इस वक्त कोई एक इंसान ही यूज़ कर रहा है। मुझे क्वेश्चन पूछा जा रहा है थ्री इंटू फोर क्या होता है। आप जब youtube kids dot com को ओपन करेंगे तो आपको कोई और क्वेश्चन भी पूछ सकते हैं। जो भी क्वेश्चन पूछा जा रहा है उसका जो भी करेक्ट आंसर है आपको वो टाइप करके सबमिट पर क्लिक करना है। सबमिट पर क्लिक करने के बाद YouTube के कुछ टर्म्स एंड कंडीशंस हैं, उसे आप एक बार पढ़ लीजिए। पढ़ने के बाद आपको I agree पर क्लिक करना है। यहाँ पर आपको फिर नेक्स्ट पेज ओपन होगा। नेक्स्ट पेज में आपको सेलेक्ट करना है आपके बच्चे का क्या एज है, क्योंकि YouTube जो भी सजेशंस या जो भी वीडियोस शो करेगा पेज पर वो इस बात पर डिपेंड करेगा कि आपका बच्चा किस एज ग्रुप को बिलोंग करता है। क्या वो चार साल या उससे छोटा है, या उसकी उम्र पाँच से आठ के बीच में है, या नौ से बारह के बीच में है। तो अगर मान लीजिए कि मैं नौ से बारह का एज ग्रुप सेलेक्ट करती हूँ तो यहाँ पर YouTube का कहना है कि नौ से बारह एज के ग्रुप के लिए जो भी वीडियोस एप्लीकेबल हैं, चाहे वो एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज के लिए हो, साइंस रिलेटेड हो, या कुछ गेम या कुछ भी स्किल सेट इंप्रूव करने वाले वीडियोस, वो सब भी वो सजेशंस में शो कर। तो अगर आप अग्री करते हैं देन क्लिक ऑन सेलेक्ट। अब यहाँ पर नेक्स्ट पेज में दो ऑप्शन है, उसमें से एक आपको सेलेक्ट करना है, टर्न सर्च ऑफ या सर्च ऑन। सर्च ऑन में क्या है, आप वो भी वीडियो सर्च कर सकते हैं जो YouTube Kids के लिए अवेलेबल है, लेकिन YouTube ने अभी तक उन्हें वेरीफाई नहीं किया। लेकिन अगर आप सर्च ऑफ सेलेक्ट करते हैं तो आपको वही लिमिटेड वीडियो शो होंगे जो YouTube Kids ने ऑलरेडी वेरीफाई किया है। तो मैं सर्च ऑफ पर सेलेक्ट करूंगी। यहाँ पर अब आपको YouTube Kids के कुछ फीचर्स की एक छोटी सी टूर गाइड प्रोवाइड की जाएगी, जिससे आप इंश्योर कर सकते हैं कि पेरेंटल गाइड या पैरेंटल लॉक ऑन है। इसमें फर्स्ट है, जैसा यहाँ पर लिखा है कि click on this lock icon to change your settings और ओपन द parental lock, ये एक फीचर है। और राइट एरो पर जब आप क्लिक करेंगे तो नेक्स्ट फीचर शो होगा। यहाँ पर report the videos from this menu और sign in to the block video and channels you don't like. तो अगर कुछ ऐसे भी वीडियोस हैं जो कि किड्स वीडियो पर ही शो हो रहे हैं लेकिन आपको वो वीडियो पसंद नहीं आया या आप उस पूरे चैनल को ही ब्लॉक करना चाहते हैं, तो वीडियो के टॉप राइट कॉर्नर पर ऐसे थ्री डॉट्स शो होंगे, आप उस डॉट को क्लिक करके भी ब्लॉक कर सकते हैं। और फिर राइट एरो पर दोबारा क्लिक करें तो थर्ड सजेशंस या थर्ड ऑप्शन है, After your child has watched some videos, click on the profile icon to show what you have watched. तो YouTube watch history भी मेंटेन करता है और YouTube Kids में भी सेम फीचर अवेलेबल है। अगर जो भी वीडियोस आपके किड्स ने ऑलरेडी देखा है, आप अगर आप देखना चाहते हैं कि आपका बच्चा किस तरह के वीडियोस देखता है तो आप वो भी देख सकते हैं। प्रोफाइल आइकन पर जब आप क्लिक करेंगे तो आपको हिस्ट्री शो होगी, वहाँ से आप देख सकते हैं कि आपके बच्चे ने किस किस तरह के वीडियोस देखे हैं। तो ये तीन बेसिक फीचर्स अवेलेबल हैं जो आप यूज़ कर सकते हैं। एंड ये फीचर की टूर कंप्लीट होने के बाद you can click on done, that's it. यहाँ पर अलग-अलग तरह के वीडियोस हैं जैसे स्पोर्ट्स, शोज, म्यूजिक, एक्सप्लोर या गेमिंग। जिस भी तरह के वीडियोस में आप इंटरेस्टेड हो आप देख सकते हैं। यहाँ पर जब आप आपका लैपटॉप या आपका कंप्यूटर आपके बच्चे के हाथ में जाएगा तो इन ऑप्शंस में से वो एक्सप्लोर करके देख सकते हैं। YouTube किड्स के बाद जो सेकेंड मेथड है वो डायरेक्टली youtube.com पर ही अवेलेबल है। यहाँ पर जब आप youtube.com website को ओपन करते हैं अपने browser में तो आपकी प्रोफाइल पर जब आप क्लिक करेंगे यहाँ पर आपको कुछ ऑप्शन शो होते हैं। यहाँ सबसे बॉटम में है रिस्ट्रिक्टेड मोड ऑफ। अगर आप इसको क्लिक करेंगे तो ये आपको रिस्ट्रिक्टेड मोड ऑन करने का ऑप्शन शो करता है। इससे आप इंश्योर कर सकते हैं कि जो भी वीडियो शो होते हैं वो पोटेंशियली मैच्योर्ड वीडियोस हैं, उसमें कोई बैड कंटेंट नहीं है, कमेंट्स में कोई बैड वर्ड्स यूज नहीं है। तो अगर मैं इसे ऑन करती हूँ तो इस तरह से भी आप रिस्ट्रिक्टेड मोड को ऑन कर सकते हैं। लेकिन अगर आप चाहते हैं कि कोई भी इस रिस्ट्रिक्टेड मोड की सेटिंग को चेंज ना कर पाए तो आप दोबारा से अपनी प्रोफाइल आइकन को क्लिक करिए। यहाँ पर इस लिस्ट में अब आपको शो करेगा कि रिस्ट्रिक्टेड मोड ऑन है, लेकिन जब आप उस पर क्लिक करेंगे तो ये आपको ये तो दिखाएगा कि रिस्ट्रिक्टेड मोड की सेटिंग अभी एक्टिव है, लेकिन यहाँ पर सबसे नीचे एक ऑप्शन है lock restricted mode on this browser. जब आप इसको क्लिक करेंगे तो अब रिस्ट्रिक्टेड मोड पूरी तरह से इस browser पर एक्टिव रहेगा और ये लॉक रहेगा, कोई भी इस सेटिंग को चेंज नहीं कर सकता है। इस चीज़ को एक्टिवेट करने के लिए आपको बस आपका पासवर्ड यहाँ पर टाइप करना है और ये सेटिंग लॉक हो चुकी रहेगी। अब अगर आप रिस्ट्रिक्टेड मोड सेटिंग पर क्लिक करते हैं तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि अब इस सेटिंग को ऑफ करने का ऑप्शन यहाँ पर नहीं शो हो रहा है। अगर आप इस सेटिंग को अनलॉक करना चाहते हैं तो आप अनलॉक पर क्लिक करके दोबारा से आपको गूगल का पासवर्ड देना पड़ेगा। अगर आपके गूगल अकाउंट का पासवर्ड किसी को नहीं पता है देन दैट्स इट, ये सेटिंग पूरी तरह से लॉक्ड है। इसके बाद एक और तरीका है जहां आप अडल्ट कंटेंट्स को ब्लॉक कर सकते हैं। उसके लिए आपको गूगल डॉट कॉम की प्रेफरेंसेस वेबसाइट पर जाना होगा। इसका यूआरएल है Google dot com slash preferences. जब आप इसे इंटर करेंगे तो आपको सबसे पहले आपके गूगल अकाउंट पर साइन इन करना होगा। साइन इन करने के बाद यहाँ सबसे ऊपर ऑप्शन है सेफ सर्च फिल्टर। यहाँ पर आप turn on safe search box पर क्लिक करके इस पेज के बॉटम में सेव बटन है उस पर क्लिक कर दीजिए and that's it, your preferences are saved now. अब इस browser के साथ साथ YouTube पर जो आपका अकाउंट है, जो इसी गूगल अकाउंट के साथ लिंक्ड है, वहाँ पर भी लिमिटेड कंटेंट्स ही शो होंगे।
तो जो सेटिंग्स हमने browser से की है वो सेम आप आपके मोबाइल से भी कर सकते हैं। उसके लिए आपको जैसा फर्स्ट मेथड था browser पर कि आप YouTube किड्स यूज़ कर सकते थे, उसी तरह आपके मोबाइल पर भी YouTube किड्स का एक ऐप होता है। आपको ऐप स्टोर में जाना है और फिर यहाँ पर YouTube किड्स नाम का ऐप है, सर्च करेंगे YouTube किड्स तो ये ऐप यहाँ पर लिस्ट होगा। बस आप सिंपली इस YouTube किड्स ऐप को सबसे पहले डाउनलोड कर लीजिए। एप्लीकेशन डाउनलोड होने के बाद उसे ओपन करिए। browser की ही तरह यहाँ पर आपको सेलेक्ट करना है I am a parent. ये सिंपल वेलकम मैसेज है। राइट एरो पर क्लिक करिए। अब आपकी स्क्रीन पर जो भी क्वेश्चंस पूछे जाएंगे आपको उनका सही से जवाब देना है। जैसे यहाँ पर सबसे पहला सवाल है कि enter the year you were born, it just verifies your age, it is stored. यहाँ पर आपको मेक श्योर कि आप पेरेंट का एज इंटर करना है, ना कि बच्चे का। जब बच्चे का एज पूछेंगे तो वहाँ पर वो बोलेंगे इंटर योर चाइल्ड्स एज। तो यहाँ पर आपका एज पूछा जा रहा है क्योंकि I am a parent पर आपने सेलेक्ट किया था। आपको आपका ईयर ऑफ बर्थ इंटर करके क्लिक ऑन कंफर्म। अब आप फिर से राइट एरो पर क्लिक करिए। यहाँ पर आपको आपके जीमेल अकाउंट पर लॉगिन करना होगा, वो जीमेल जिससे एसोसिएटेड आप YouTube अकाउंट क्रिएट करना चाहते हैं YouTube किड्स पर। ईमेल आईडी प्रोवाइड करने के बाद पेरेंट्स के लिए YouTube किड्स पर कुछ टर्म्स एंड कंडीशंस हैं, आपको उन कंडीशंस को एक बार गो थ्रू करना है। उसके बाद आपको पासवर्ड प्रोवाइड करना होगा। पासवर्ड इंटर करने के बाद क्लिक ऑन कंफर्म। अब आपको यहाँ पर किड्स की प्रोफाइल क्रिएट करनी है। सो, सबसे पहले enter the first name of your kid. मैं कुछ रैंडम नेम दूंगी। Age simply anything, just enter one for example, and then birth month. Details enter करने के बाद फिर से राइट एरो पर क्लिक करिए। यहाँ बाय डिफॉल्ट जो भी आपने आपके बच्चे का एज प्रोवाइड किया है उसके अकॉर्डिंग एज ग्रुप सेलेक्ट हो जाती है, जहाँ की browser में आपको मैनुअली एज ग्रुप सेलेक्ट करना था, तो एज ग्रुप ऑलरेडी सेलेक्टेड है। क्लिक ऑन राइट एरो। यहाँ पर पेरेंट्स के लिए एक छोटा सा इंफॉर्मेशन आप अग्री करते हैं, then click on select. That's it, profile is created. अगर आप एक से ज़्यादा प्रोफाइल क्रिएट करना चाहते हैं तो प्लस आइकन पर क्लिक करके
दोबारा से इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करके दूसरी प्रोफाइल भी क्रिएट कर सकते हैं। If not then just click on done. Profile create हो गई। अब उस प्रोफाइल पर जब आप क्लिक करेंगे तो जैसे आपने browser में देखा था, अलग-अलग तरह के कैटेगरीज बनाई हुई हैं, sports, shows, music, learning, explore. यहाँ पर भी जो लॉक आइकन है उस पर जब आप क्लिक करेंगे तो ये सिर्फ पेरेंट्स के लिए ही है। सिंपल मैथ का क्वेश्चन जब आंसर कर लिया उसके बाद यहाँ पर कुछ सेटिंग्स है, वो भी आप देख सकते हैं, टाइमर लगा सकते हैं और अगर कुछ फीडबैक देना है तो वो भी कर सकते हैं। और इसमें भी वो फीचर अवेलेबल है कि ये वीडियोस यूट्यूब किड्स पर है, लेकिन अगर आपको वो यूट्यूब पसंद नहीं आया तो आप अगर आप उसे चाहते हैं कि वो दोबारा इस तरह के वीडियोस ना शो करें तो ये तीन डॉट शो हो रहा है, उस पर क्लिक करके उस वीडियो को भी ब्लॉक कर सकते हैं। यूट्यूब किड्स के अलावा जो सेकेंड ऑप्शन था हमारा यूट्यूब डॉट कॉम, जैसे उसमें हमने प्राइवेसी सेटिंग्स में रिस्ट्रिक्टेड मोड ऑन किया था, उसी तरह आपके मोबाइल ऐप पर भी आप रिस्ट्रिक्टेड मोड ऑन कर सकते हैं। इसके लिए आपको यूट्यूब ऐप ओपन करना होगा, उसके बाद आपकी प्रोफाइल में लॉगिन कर सकते हैं आप। प्रोफाइल आइकन में क्लिक करने के बाद सेटिंग्स पर क्लिक करिए और सेटिंग्स में जनरल, यहाँ पर रिस्ट्रिक्टेड मोड ऊपर से फोर्थ ऑप्शन है, इसको अनेबल कर सकते हैं। अनेबल करने के बाद सारे वीडियोस जिसमें कि मैच्योर वीडियोस होते हैं, inappropriate content, inappropriate words used होते हैं, उसे ये ब्लॉक कर देगा।
तो है ना ये कितना सिंपल। और पैरेंटल लॉक सिर्फ उन लोगों के लिए नहीं है जो पेरेंट्स हैं और वो चाहते हैं कि उनके बच्चे अच्छे कंटेंट वाले वीडियोस देखें, या उन लोगों के लिए भी जो चाहते हैं कि बैड वर्ड्स यूज किए गए वीडियोस उनको सजेशंस में ना शो करें, वो कंप्लीटली उन्हें ब्लॉक कर सकते हैं। उम्मीद है आपको ये वीडियो जरूर पसंद आया होगा। इसे प्लीज लाइक करिए और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया देन प्लीज डू सब्सक्राइब. तो फिर मिलेंगे हम अगले वीडियो में ऐसे ही किसी यूजफुल इंफॉर्मेशन के साथ। Until then please take care and thank you for watching.